प्राची पहुंच चुकी है महरा हाउस में और महरा हाउस में दो तीन दुश्पन भी खता है प्राची ने जहां आल्या तो है ही है साथ साथ रिया भी जहां रिया ने कर ली है एक और प्लैनिंग और एक और बजमाशी करने शुरू कर दी है प्राची के साथ क्योंकि रियार प्रैंक करने में एक्सपर्ट है बच्चों को ट्रॉल करने में एक्सपर्ट है क्योंकि वो कॉलेज में यही तो गर्दी है और अब प्राची ने दे दिया मूँ तोर जवाब तो उसके लिए इगो हट हो गया है हमारी रिया का तो बला कैसे वो प्राची को इतनी असानी से छोड़ दे तो प्राची को फसाने में आल्ले और रिया दोनों बनाएंगे प्लैन जिस प्लैन में प्राची पहुंच सकती है जेल और जेल पहुँचने के बाद प्राची के पास पहुँच जाएंगे अभी और पूरब दोनों क्योंकि अभी को प्राची से हलका हलका लगाफसा है जैने का एसास है जो कि अभी को प्राची की और खीच रहा है और इसी एसास का सच पूरब के सामने आ जाएगा क्योंकि प्राची के बैग में प्रग्या की फोटो होगी और वो फोटो देख लेगा पूरव जिसके बाद पूरव के सामने सारी सच्छाई आ जाएगी तब क्या करेगा पूरव, क्या अभी की नफरत को देख कर प्राजी का सच छुपा लेगा या फिर बता देगा या फिर एक और सच प्रग्या को तोड़ कर रदेगा तब आगे के अपने जानने के लिए बने रही हमारे साथ पर साथी साथ सब्सक्राइब कर लिजए हमारे चानल 2487 ऑनलाइन उस्टी रोम की रपोर्ट